दोस्तों C U E T common university entrance test Bharat का एक बहुत ही महत्वपूर्ण और पावरफुल एग्ज़ाम है। ये इतना पावरफुल क्यों है, आइए पहले इस बात को समझते हैं। देखिए, ऐसा होता था कि अगर आपको बी एच यू में जाना है, डी यू में जाना है, किसी भी बड़ी यूनिवर्सिटी में जाना है, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में, तो आपको सभी को अलग-अलग एग्ज़ाम देना पड़ता था। ऐसा संभव नहीं हो पाता था। सरकार ने पिछले साल एक मास्टर प्लान बनाया कि एक एग्ज़ाम के थ्रू आप भारत की सबसे बड़े विश्वविद्यालय में प्रवेश पा सकते हैं और उस एग्ज़ाम का नाम है सी यू ई टी। इसकी जानकारी बहुत कम लोगों को है, फिर भी पिछली बार पंद्रह लाख लोगों ने इस एग्ज़ाम को दिया था। तो बच्चे हों, शिक्षक हों, अभिभावक हों, ध्यान से मेरी बातें सुनिए और समझिए। इस एग्ज़ाम को एन टी ए कराती है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो यू पी एस सी का भी एग्ज़ाम कराती है, जे ई का भी कराती है, नीट का भी कराती है, सारे बड़े एग्ज़ाम कराती है। वही कंपनी सी यू ई टी का भी एग्ज़ाम कराती है। किसी भी बड़ी यूनिवर्सिटी में जाना है तो आपको ये एग्ज़ाम क्रैक करना ही पड़ेगा। उसके लिए हम लोग आने वाले समय में क्लासेस भी चलाएंगे। और बड़ी यूनिवर्सिटी में जाना क्यों ज़रूरी है, सी यू ई टी देना क्यों ज़रूरी है? देखिए, वो छोटी मोटी नहीं होती, वो हज़ार एकड़ में फैली हुई यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, उनके अंदर सौ कोर्स होते हैं, तो आपका सर्वांगीण विकास होता है। तो ये एग्ज़ाम देना ही देना है। आइए समझते हैं इम्पॉर्टेंट डेट्स, कौन-कौन सी डेट्स हैं जिसमें हम फॉर्म भर सकते हैं, कब एग्ज़ाम होगा, सारी जानकारी मिलने वाली है। तो सी यू ई टी का फॉर्म आ चुका है, नौ फरवरी को फॉर्म आया है, इसकी आखिरी डेट बारह मार्च है। तो अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं अप्लाई किया तो पक्का अप्लाई करें नौ फरवरी से बारह मार्च के बीच। फॉर्म कैसे भरना है वो भी एक कला है, उस पर भी हम वीडियो बनाएंगे। लेकिन अगर आप वीडियो अभी देख रहे हैं तो अंत तक सारी बातें समझ जाएंगे, स्वयं से फॉर्म आप भर सकते बिना कोई वीडियो देखे, बिना किसी हिचकिचाहट के। तो आखिरी डेट है बारह मार्च। आगे चलते हैं, अगर आपसे फॉर्म में कोई गलती हो जाती है तो पंद्रह मार्च से अठारह मार्च के बीच आप करेक्शन भी कर सकते हैं, उसमें सुधार कर सकते हैं। और जो आपका एडमिट कार्ड है तीस अप्रैल को आपको पता चल जाएगा कि आपकी सिटी, किस सिटी में आपका पेपर होना है। तो ये तो रही कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स। पेपर कब होगा? इक्कीस मई से इकतीस मई, इक्कीस मई से इकतीस मई के बीच पेपर होगा। प्रतिदिन तीन शिफ्ट में होगा, इसका मतलब ग्यारह दिन पेपर होना है। और एक जून से सात जून, सात रिजर्व डेज हैं। अब इतने सारे पेपर कराने हैं सरकार को तो टाइम तो लगेगा ही लगेगा। तो अठारह दिन पेपर होने हैं, अगर मोटा मोटा आइडिया लगाए ग्यारह दिन ये और सात दिन रिजर्व, और प्रतिदिन तीन पेपर होने हैं, तो चौवन पेपर तो होने ही होने हैं, मतलब चौवन स्लॉट में पेपर होना है।
अब महत्वपूर्ण काम है कि फीस क्या है और कितने पेपर हम दे सकते हैं। जो सबसे कठिन काम है वो यही है कि हम कितने पेपर दें और किस प्रकार पेपर दें कि हम सही जगह पे पहुंच जाएं। देखिए, आपके सामने एक स्लैब खुला है, उसमें यह है कि अगर आप तीन पेपर देते हैं तो आपकी फ़ीस है साढ़े सात सौ जनरल में, ओबीसी और ईबीएस वालों का इन सब के लिए नॉन क्रीमी लेयर के लिए सात सौ है, एससी एसटी के लिए साढ़े छः सौ है। और अगर आप सात पेपर देते हैं, तीन के बाद सात पेपर, मतलब ज़रूरी नहीं कि आप सात दो, आप चार भी दे सकते हो, पाँच भी दे सकते हो, छः भी दे सकते हो, आप देने को दो भी दे सकते हैं, एक भी दे सकते हैं। लेकिन अगर आप सात पेपर तक देते हैं तो आपकी फ़ीस है पंद्रह सौ और फिर चौदह सौ, तेरह सौ। इसी प्रकार अधिकतम कोई भी बच्चा अधिकतम दस पेपर दे सकता है। दस पेपर देते हैं तो आपकी फ़ीस है सत्रह सौ पचास, सोलह सौ पचास और पंद्रह सौ पचास। ये तो रही फीस से संबंधित। लेकिन कहानी ये फंसती है कि सर जी ये तीन पेपर, सात पेपर, ये दस पेपर का सिस्टम क्या है। अब देखिए, सुनने वाली बातें चालू हो चुकी हैं। मान लीजिए आपको करना है बीए संस्कृत से ना, मान लेते हैं एक ऐसा आइडिया लगाते हैं बीए संस्कृत से, और कई यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो आपको बीए संस्कृत से कराने के लिए सिर्फ एक पेपर लेना चाहती हैं, संस्कृत बस का। तो आपके संस्कृत में अच्छे नंबर हैं, वो यूनिवर्सिटी आपके लिए खुल गई, आपने भरा, आपके नंबर अच्छे, आपका सिलेक्शन हो गया। कुछ यूनिवर्सिटीज हैं जो तीन पेपर चाहती हैं, वो संस्कृत भी चाहती हैं, जीएस भी चाहती हैं और हिंदी भी चाहती हैं। तो आपको उस यूनिवर्सिटी में जाने के लिए उन तीन पेपर के नंबर मायने रखेंगे। तो अल्टीमेटली कहानी ये है कि सभी यूनिवर्सिटीज़ का क्राइटेरिया अलग है, इसलिए आपको सब्जेक्ट चॉइस बहुत अच्छे से करनी है। तो आप ये ना सोचें कि एक सब्जेक्ट से मेरा काम हो जाएगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा सब्जेक्ट देने हैं। उसके भी तीन हिस्से बनाए गए। पहला हिस्सा क्या है बेटा? लैंग्वेज। दूसरा हिस्सा डोमेन सब्जेक्ट और तीसरा है जीएस। तो जैसे मैंने कहा, अगर आपको बीटेक करना है तो ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ आपसे एक लैंग्वेज टेस्ट मांगती है इंग्लिश का, दूसरा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ मांगती हैं और जीएस भी। कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ से जीएस से लेना देना नहीं है, पर ज़्यादातर में जीएस। बीए करना है तो जीएस का एग्ज़ाम कंपलसरी मान लीजिए, सभी यूनिवर्सिटीज़ उसके नंबर देखती हैं। तो ये तो रहा कि आपको पेपर कौन-कौन से देने हैं। चॉइसेस ज़्यादा होनी चाहिए। मैं तो कहूँगा आप कम से कम पाँच से छः पेपर दें। मैं बताऊँगा कौन-कौन से पेपर दें जिससे आपको फ़ायदा होने वाला है। उसी मुद्दे पे चलते हैं। देखिए, पहला सेक्शन है लैंग्वेज का, इसमें दो कॉलम बनाए गए, फर्स्ट सेकंड।
तो आप पहला जो कॉलम है उसमें आपका मीडियम डिसाइड होता है कि आपको इंग्लिश मीडियम मोड में देना है कि हिंदी मोड में। तो आप एक चॉइस ज़रूर भरिए, इंग्लिश और साथ साथ हिंदी, इंग्लिश और हिंदी। अच्छा, आप चाहो तो जो ये भाषाएं लिखी हैं ना, आप 10 की 10 भाषाएं भर सकते हो। आपको नहीं फिजिक्स केमिस्ट्री मत, मैथ से मतलब, आपको नहीं पॉलिटी से मतलब, आपको नहीं हिस्ट्री से मतलब। आपको जीवन में जो भी काम करना है वो लैंग्वेज के लिए करना है, लैंग्वेज की ग्रोथ के लिए करना है। तो आप लैंग्वेज बस भर सकते हैं। तो जिन जिन कॉलेज में लैंग्वेज का मतलब कॉलम होगा वो आपको बुलाएंगे। तो 10 सब्जेक्ट भर सकते हैं अधिकतम, दसों लैंग्वेज भी भर सकते हैं। क्या कुछ कहानी साफ हुई? सब्जेक्ट चॉइस बहुत इंपॉर्टेंट है। अब लैंग्वेज वाले कॉलम में आपने एक इंग्लिश सेलेक्ट कर ली, आपने हिंदी सेलेक्ट कर ली। सपोज आप इटालियन में काम करना चाहते हैं तो इटालियन भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको जर्मनी में जाने का प्लान है, जर्मन सीखना चाहते हैं तो आप जर्मन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप चाहो तो छोड़ भी सकते हो, इनमें से कोई मत सेलेक्ट करो। भाई जिन यूनिवर्सिटीज़ में ज़रूरत है वहाँ पे आप नहीं जा पाओगे, आपको कुछ और करना है तो उस हिसाब से आप चॉइस भरिए। पर मैं आपको हिदायत दूंगा कि इंग्लिश ज़रूर भरे और जो हिंदी वाले बच्चे वो हिंदी भी ज़रूर भरे, दो लैंग्वेज ज़रूर चुनिए। अब आते हैं डोमेन सब्जेक्ट पे। अब सपोज आपको बीएससी फिजिक्स करनी है और उसके लिए आपको बीएचयू ने आपसे तीन चीज़ें मांग ली कि आपको जीएस देना है, इंग्लिश देना, फिजिक्स देना है। तो आप केमिस्ट्री मैथ का पेपर मत दो। लेकिन अगर आपको बीटेक करना है, किसी यूनिवर्सिटी में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों मांग रहा है, इसलिए डोमेन सब्जेक्ट की चॉइस बहुत इंपॉर्टेंट है। जो डोमेन सब्जेक्ट होते क्या हैं, क्लास ट्वेल्थ के ही सब्जेक्ट होते हैं और जो पेपर आता है 90% सिलेबस क्लास ट्वेल्थ का होता है, थोड़ा बहुत क्लास इलेवेंथ का होता है। तो मेरी आप सबको सलाह है, अगर आप पीसीएम के सब्जेक्ट हैं तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों का पेपर दें। जिन यूनिवर्सिटीज़ में वो बाद का काम है कि आपको कहाँ पे सिलेक्ट होना है, पहले पेपर तो सारे दें, चॉइसेस तो ना बंद करें। अरे भाई चॉइसेस तो होनी चाहिए ना आपके पास। अब पता चला डीयू मांग रही है आपसे पांच सब्जेक्ट, आपने भरे तीन है, तो तीन के नंबर से कहाँ होने वाला है यार, पांच वाला जीतेगा ना। तो डोमेन सब्जेक्ट में क्लास ट्वेल्थ में जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं सारे भर दो। अब इंग्लिश हिंदी आपने पहले भर रखा तो बचा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो बचा, या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बचा, या अगर आप आर्ट के स्टूडेंट हैं तो आपके पॉलिटी, समाजशास्त्र, हिस्ट्री जो भी आपने पढ़ रखा है उनको भर दीजिए। फिर आगे डिसाइड करिएगा ना कि बीए हिस्ट्री से करना है कि बीए संस्कृत से करना है या बीएससी फिजिक्स से करना है, मैथ से करना है, सिर्फ बीएससी करना है या बीटेक करना है या बायोकेमिस्ट्री करना है। सारे कोर्स है भाई, सब कुछ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप एक कोर्स, इतनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ है यार, यहाँ भरमार है।
तो डोमेन सब्जेक्ट्स में आप मिनिमम मिनिमम क्या सारे सब्जेक्ट चूज कर लीजिए। अरे यार पंद्रह सौ लगना ही है, साढ़े सात सौ में तो आपका काम होने वाला नहीं है, तीन पेपर से तो कुछ बनने वाला नहीं है, तीन पेपर के लिए आप दो चार यूनिवर्सिटीज़ के लिए एलिजिबल हो गए, तो मिनिमम सात तो कर ही दो ना, सात ना करो तो छः पेपर दो, तो दो लैंग्वेज वाले हो गए और अपने डोमेन में क्लास ट्वेल्थ में जो भी है आप उनके पेपर दे दीजिए। कंप्यूटर लिए तो कंप्यूटर दे दीजिए, इंग्लिश, कंप्यूटर, बाकी तीन सब्जेक्ट। नहीं लिए हैं इंग्लिश, हिंदी, बाकी तीन सब्जेक्ट। नहीं देना हिंदी का तो इंग्लिश और बाकी तीन सब्जेक्ट या बाकी चार सब्जेक्ट, कोई भी डोमेन सब्जेक्ट ज़रूर चूज करिए। आपकी इंटर तक की पढ़ाई बेकार थोड़े जाएगी, वही पढ़ा है तो वही आगे कर पाओगे। पेपर भी तो देना है, अरे बेटा पेपर भी तो देना है, पेपर भी तो निकालना है, जो आपने इंटर में पढ़ा है वही कर पाओगे। और हम लोग क्लासेस जब चालू करेंगे तो आपको बड़ी सी बड़ी जगह में भेज कर मानेंगे। और तीसरे में जीएस का टेस्ट है। जीएस बेटा क्या है, जिसमें रीजनिंग, एप्टीट्यूड, छोटे-छोटे बेसिक्स क्वेश्चंस जो आपसे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी में भी पूछे जाते हैं, तो उसके लिए तो बहुत बेहतर पढ़ना पड़ेगा और बहुत बेहतर हम लोग क्लासेस भी करेंगे, तो वो कंपलसरी दीजिए। बीए करना है वो जीएस ज़रूर मांगते हैं, बीएससी करना है बहुत जगह जीएस मांगा जाता है, बीटेक करना है जीएस मांगा ही जाता है, बायोकेमिस्ट्री करना है जीएस वो मांगते ही हैं, तो उसको आप छोड़ नहीं सकते। अब बात आती क्वेश्चन कितने आते हैं, तो प्रत्येक सब्जेक्ट के, जैसे कि मैं बात करूँ लैंग्वेज के, आपके पास आएंगे पचास क्वेश्चन, उसमें से करने चालीस होंगे। आपने लैंग्वेज सेलेक्ट की, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, संस्कृत, फारसी, जर्मन, पचास क्वेश्चन आएंगे, उसमें से चालीस करने होंगे और पैंतालीस मिनट का समय मिलेगा। फोर्टी फाइव मिनट्स में आपको करना है। प्रत्येक सही क्वेश्चन के लिए प्लस फाइव, पाँच नंबर। माइनस मार्किंग है तो प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस एक। डोमेन सब्जेक्ट में भी आपको पैंतालीस क्वेश्चन आएंगे, उनमें से चालीस करना होगा। कुछ कुछ सब्जेक्ट में चालीस क्वेश्चन आते हैं, उनमें से पैंतीस करना होता है। तो पैंतालीस क्वेश्चन आएंगे तो चालीस करना है, चालीस आएंगे तो पैंतीस करना है। उसके लिए भी आपको पैंतालीस मिनट ही मिलेंगे। जैसे आपने फिजिक्स भरा, केमिस्ट्री भरा, बायो भरा, तो फिजिक्स के लिए पैंतालीस मिनट, किसी अगले दिन हो सकता है केमिस्ट्री, अगले दिन हो सकता है बायो, या उसी दिन तीनों हो जाएं। वो तो बाद में आपके एडमिट कार्ड में सब डिसाइड होगा ना कि आपका पेपर कब और किस दिन है, तो उस हिसाब से आपको भरना है। सभी के लिए 45 मिनट्स मिलने हैं। और ब्लास्ट में जीएस, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जीएस के आते हैं। पचास क्वेश्चन, मतलब साठ में से पचास क्वेश्चन आपको करने हैं और उसके लिए साठ मिनट का टाइम मिलता है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जीएस के आते हैं और सबसे ज़्यादा समय भी उसी के लिए रहता है और वो देना भी कंपलसरी है। तो ये तो रहा कि आप कौन से पाँच दस सब्जेक्ट भर सकते हैं जो आपका मन करे। लेकिन बेस्ट चॉइस क्या होगी, एक लैंग्वेज सेलेक्ट करिए, जीएस सेलेक्ट करिए और अपने क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट सेलेक्ट करिए। फिर आपके नंबर के हिसाब से आपके सामने यूनिवर्सिटीज़ खुलेंगी, उन यूनिवर्सिटीज़ में आप जा सकते हैं। अब बात आती कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो आपके सामने ये लिस्ट आ रही है। ये चवालीस देश की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं। जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं सब यहीं से निकले हैं। और जीवन में यदि आपको कुछ करना है तो बेटा आपको घर से निकलना पड़ेगा। घर में बैठ के कुछ नहीं होने वाला, दुनिया देखनी पड़ेगी, तभी आप उद्योग धंधे सेट कर सकते हैं, रोजगार दे सकते हैं या खुद रोजगार पा सकते हैं। घर में बैठ के सिर्फ और सिर्फ क्या होना है, कुछ नहीं होना। थोड़ा बहुत पा भी गए तो खाएंगे पदाएंगे, जीवन से निकल जाएंगे। कुछ करना है तो बड़ी जगह पहले पहुंचना है। पहला टारगेट आपका यही होना चाहिए। अंत में मुझे कुछ लाइनें याद आ रही हैं। विकास दिव्यकीर्ति सर, सबने आपने नाम सुना होगा, उनकी कुछ लाइनें हैं जो मैंने सुनी थी, मैं आपको बता देता हूँ। मैंने उसको जब जब देखा, लोहे जैसा तपता देखा, लोहे जैसा गलता देखा, गोली जैसे चलता देखा। तो आपको ना बढ़ना है तो मेहनत करनी है, कहीं पहुंचना है तो मेहनत करनी है। बोर्ड एग्ज़ाम हो गए हैं, शांति से नहीं बैठ जाना है, अभी सफ़र जारी है, अभी सफ़र ख़त्म नहीं हुआ है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। CUET का फॉर्म कैसे भरना है, क्लासेस कैसे होंगी, ऑनलाइन भी आप पढ़ सकते हैं, ऑफलाइन भी। पूरी तैयारी के साथ मैं आने वाला हूं। इस बार आपको बड़ी यूनिवर्सिटी में, बड़ी जगह में भेज के ही मानना है। मिलते हैं अगली क्लास में।